जोदी जी के पास एक तिलस में है वो दूसरे का मन बहुत जल्दी पढ़े लेते हैं उनका भी मन एक है कि किसी तरह प्रधान मंत्री बन जाया जाया किसको बाकी ये जानते आब हैं कमी सबसे पहले तो प्रतीक जी वो सवाल ना तो भाजपा का था ना किसी हमारे पुरुमंत्री का था वो सवाल इस देश की जनता का था और उस सवाल को सबसे पहले उठाने वाले इस रहस्च का उदगाटन करने वाले एक ऐसे नेताते जो पच्चास वर्सों तक कॉंग्रेस पार्टी और नहरू परिवार के प्रिया उनके करीबी बने रहे उनका नाम है गुलाम नभी आजा और उन्होंने ये खुलासा किया कि राहूल गांदी अपनी विदेश यात्रा में दस से अधिक विदेशी कारोबारियों से मिलते है तो आज देश जानना चाहता है वो कारोबारी कौन है और राहूल गांदी का उनसे क्या रिस्ता है मुझे पिपलो जी आप सभी एक सवाल पूछना है अगर कॉंग्रेस पूछे कि अडानी और बीजेपी का संबन्द क्या है तो वो कॉंग्रेस का सवाल हो जाता है बाई रुकिए वो कॉंग्रेस का सवाल हो जाता है लेकिन अगर कॉंग्रेस पलेट के ये पूछ ले तो आप आप बीजेपी और जब बीजेपी कहती है कि न वो तो जनता का सवाल ये है कि राहूल गांदी किस से विदेश मिलते हैं तो ये जनता का सवाल हो जाता है ये कै गाटन किया ना भाई इस रहाश का उद्गाटन हम तो नहीं जाते राहूल जी के साथ विदेश में कहां जाते हैं किन से मिलते हैं ये तो उनके साथ गनिष्ट संबंद रखने वाला वेक्ति ही खुलासा कर सकता है और वो गुलाव नभी आजाद है पुर्वु मुख्यमंत् अगर पाल्यमेंट है तो पाल्यमेंट चलाने के जिम्मेदारी उनकी है और अगर सबसे पहले उनसे सवाल किया गया आज पूरे एक महिना सवाल किया गया कि प्रदान मंत्री के साथ कौन जाता है प्रदान मंत्री के पहले कौन गया प्रदान मंत्री के बाद कौन गया तो तो आप जवाब देंगे, उसके बाद तो आप सवाल लेंगे. जवाल का तो जवाब होना चाहिए. जी सवाल का दो जवाब होना चाहिए एक सौट सेलिंग कमपणी ने एक रिपोर्ट प्रस्तूत की उस पर इन्हों ने इतना हंगावा मचाया कि अरबो रुपिये वारे नियारे कर लिए हिंडन बर्ग ने हिंडन बर्ग से इनका क्या रिस्ता है एंडर्सन कौत्रों की मिसेल और इन्हें प्रती जी पहले तो आपको आपके सभी दर्शकों को भारत मता कीजिए और बंदे मात्र हुआ अपने मित्र जो हैं कॉंग्रेस के प्रवक्ता उनको सुन रहा था तो मैं तो केवल बहुत विनमरता से दो तीन चीजें हैं जो मैं पूछना चाहता हूं कि आखि एक डेटा है 2003 से और 2009 के बीच का एक बिटिश कंपनी के अंदर ये खुद बताए उसका नाम क्या है जिसमें 65% हिस्सेदारी राहूल गांदी जी की थी और 2003 से 2009 के बीच में उस कंपनी को जो डिफेंस सेक्टर में इतने सारे प्रोजेक्ट मिले जो विदेशी कंपनी थी आ आप साथ साल के अंदर 271 से जढ़ा विदेश जाताय करते हैं हर साल 55 से जढ़ा विशेश जाताय है पाथ से जादा विदेश जाताय हर महीने ऐसा क्या बिजिनेस राहूल गांदी जी का या यह जो दो हजार चुबिस का जो चुनाव है चुनाव है मैं तो आपके माध्यम से भारते अंता पार्टी और मोदी जी को भी रिक्वेस्ट करता हूं करता हूं कि आप आप जो 2019 में 2019 में दो करोड जॉब की बात की थी पंदर लाख रुपया की बात की थी काले धन की बात की थी आप उस पर चुनाव लड़ें यहां पे सर कोई बेरोजगारी की बात नहीं करता है यह वह कैसे परिसान है आपस में जैसे